हालो फ्रेंड्स मेरो नाम असिफ खान है और 10th क्लास गणित चैनल में मैं आपका स्वागत करता हूँ आज हमारे ये क्यूशन है 10th क्लास मैथेमेटिक्स का इसकी यूनिट है वो 4 है और एक्सरसाइज 4.4 जिसका क्यूशन नंबर 3 है यूनिट है हमारी क्वेड्रेटिक इक्वेशन इसका जो एक्सरसाइज 4.4 का क्यूशन नंबर 3 है ये मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ इसमें हमें दिया गया है क्या एक ऐसी आम की बगिया बनाना संबव है जिसकी लंबाई चोड़ाई से दुगुनी हो और उसका 6 तरफल 800 मिट्रे स्कॉयर हो यदि है तो उसकी लंबाई और चोड़ाई गयात कीजिए तो इसमें हमें दिया गया है कि बगिया बनाना संबव है जिसकी लंबाई है वो चोड़ाई से दुगुनी है मतलब उसकी जो लंबाई है वो चोड़ाई से दुगुनी है और उसका 6 तरफल में दिया गया है 800 इसके आनस्वर में चलिए हम आपको बिताता हूं आनस्वर में यहाँ पर हम लिखेंगे माना बगिया की चोड़ाई बराबर एक्समीटर हम चोड़ाई है जो बगिया की वह एक्समीटर मान लेंगे क्योंकि इसमें हमें चोड़ाई नहीं दी गई है उसके बाद में यहाँ पर लिखेंगे हम तथा बगिया की लंबाई बगिया की लंबाई है वह हमें क्युस्टन के 은पर जैसे दिया गए हमें की लंबाई है वो चोड़ाई से दुगणी है तो चोड़ाई हमने एक्स मानी थी तो लंबाई उसकी दुगणी है तो हम इसे 2x कर देंगे मीटर टू एक्स हो गई वो चोड़ाई से दुगों नहीं हो गई लंबाई तो इसे हम टू एक्स करतेंगे यह हमने टू एक्स मान ली अब हमें बगिया का छेत्रफल बराबर लंबाई इंटू चोड़ाई यह छेत्रफल का फॉर्मूला है हमें अगर किसी चीज़ का छेत्रफल लिकानना हो या ग्याद करना हो तो उसके लिए यह फॉर्मूला यूज किया जाता है तो इसमें हमें बगिया का छेत्रफल है जो हमें दिया गया है वो है आठ सो मिटर स्कॉयर तो हम 6 तरफल की जगह लिखतेंगे यहाँ पर 800 मेटर स्कुराइर इस इक्वल टू है उसके बाद में लंबाई लंबाई हमने जो माननी थी 2X वो लिखेंगे यहाँ पर लिखेंगे 2X इन्टू में चोड़ाई हमने मान लिखी X वो लिखेंगे यह होगी X उसके बाद में इसको सरल करेंगे यहाँ पर है 800 is equal to 2X को X से I wieder करेंगे तो यह होगे 2X square इसको साही रूप में लिखेंगे हम तो इसको इस तरह से लिख सिकते हैं 2X square is equal to 800 यहाँ 800 इसको सरल करेंगे यहांसे देखें यह जो x square के बूर आंखे में 2 है यह जो 800 है, इसके upon में इसको transfer कर देंगे हैं बेज़ देंगे तो यहांपर देख देंगे हम x square is equal to 800 into upon 2 यह 2 है इसके जो multiply में, तो यह 800 है इसके divide में इसको बेज सकते हैं तो यहांसे इसको अगर 800 from 2 से डिवाइड करेंगे तो यह आ जाएंगे 400 उसके बाद में यहाँ पर हमारे पास में रह गए है x square is equal to यह होगे 400 अब हमें जो 400 है उसका square के आथ करना है उसके लिए हम क्या करेंगे यह x उसके उपर जो square है उसको under root में change कर सकते हैं तो यह under root 400 हो जाएगा बरबस में गया x बराबर under root 400 400 है उसका जो under root है वो निकालते हैं तो x बराबर हमारे पास में संख्या आएगी y गी 20 y गी 20 मीटर में यह आगे x बराबर 20 मीटर है क्योंकि 400 का जो under root होता है यह इसलिए होता है क्योंकि हम 20 को 20 से multiply करते हैं तो हमारे पास में 400 आते हैं इसलिए 400 का under root है जो 20 आता है under root से हम किसी विसंग के अगर under root निकालते हैं तो पलस और माइनस दोनों में आती है तो x बराबर पलस माइनस 20 मीटर यह हमारे पास में एक्स की value आ गई इसके बाद में देखिए इसके बाद में देखिए यहाँ पर यह जो 20 है यह पलस और माइनस दोनों में तो अगर माइनस में इसके माइनस 20 लेते हैं तो कभी भी लंबाई और चोड़ाई जो होती है उसे वो रिणात्मक यह माइनस में कभी नहीं हो सकती इसलिए हम positive में इसको रखेंगे तो x बराबर यह आगए पलस में 20 मिटर अब यहाँ पर देखिए positive में 20 रखेंगे तो हमें यह positive प्राप्त हो है तो x हमने क्या माननी थी x माननी थी चोड़ाई तो बग्या की चोड़ाई वो मारे पास में आगए 20 मेटर क्योंकि बग्या की चोड़ाई है जो हमने x माननी थी तो x के value मारे पास में 20 आई है तो यह हो गए 20 हो गए वो हो गए चोड़ाई यहाँ पर लिखेंगे हम बग्या के लंबाई बग्या की लंबाई है वो हमने 2x माननी थी तो यहाँ पर है लिख सकते हैं 2 into x के value में प्राप्त होई है वो हो यह 20 तो होगे 20 इस उगल टू यहाँ पर लिखेंगे यहोगे 40 मेटर तो हमारे पास हम बग्या की चोड़ाई है वो 20 मेटर है और लंबाई है उसके वो है 40 मेटर तो इस परकार यहाँ पर लिखेंगे इस परकार आम के बग्या बनाना संभव है यह संभव इसलिए है क्योंकि हमें जो x के value पर आप्त होई थी वो negative और positive दोनों में पराप्त होई थी तो negative को हम negative को हम यह ले नहीं सकते इसलिए हम positive ही रखेंगे तो इसलिए positive एक हमें positive पराप्त होई है तो इसलिए यह संभव हो सकता है कि हमें एक आम के बग्या बना सकते है जिसका छेतर फैल है वो 800 meter square हो तो इस परकार यह था हमारा एक क्यूशन जिसमें हमने लंबाई और चुड़ाई याद करनी थी तो अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इसे like और share जरूर कीजिए और नए वीडियो की जानकरी के लिए मेरे 10th class गनित चैनल को सबस्क्राइब कीजिए धन्यवाद